नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम आपको इस मौसम के अनुसार एक नया वीडियो दिखा रहे हैं। अभी जैसे जैसे मीठी मीठी ठंड शुरू हो गई है, अब हमको टंकी का पानी जो नल से आ रहा है वो भी बहुत ठंडा लगने लगा है। तो इसमें हमको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है गीज़र की। सुबह सुबह जब ऑफिस जाना है, बच्चों को स्कूल जाना है, तो हमें गर्म पानी की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए जब गीज़र अगर हमारे पास है तो अच्छी बात है, अगर गीज़र लेने जा रहे हैं तो आज के ज़माने में नए फीचर्स के साथ कौन सा गीज़र लेना चाहिए, किस गीज़र की राइट प्राइस है, किन किन ब्रांड्स में कंपैरिजन करना चाहिए, हम उसके बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे गीज़र के सेफ्टी फीचर्स के बारे में। दोस्तों, गीज़र दो तरीके के आते हैं, एक गैस गीज़र और एक इलेक्ट्रिक गीज़र। गैस गीज़र बहुत इकोनॉमिक होता है, लेकिन अब सिलेंडर की प्राइस बहुत ज़्यादा हो गई है तो उसकी इकोनॉमिक्स भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं रह गई है। लेकिन उसके साथ जो सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है वो सेफ्टी की है। अगर आपके बाथरूम में वेंटिलेशन बहुत अच्छा नहीं है तो सजेस्ट नहीं किया जाता कि आप गैस गीज़र लगाएं। अगर बहुत ज़्यादा वेंटिलेशन वाली जगह पे अगर आप गीज़र लगा रहे हैं तो आप गैस गीज़र का यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ आपको गैस की पाइपलाइन भी लगानी होगी, एक सिलेंडर भी उपयोग में लेना होगा, तब जाके आप गैस गीज़र को ले सकते हैं। गैस गीज़र का फ़ायदा ये है कि नल खोलते ही गर्म पानी आना शुरू हो जाता है, जबकि इलेक्ट्रिक गीज़र में हमको थोड़ी देर का इंतज़ार करना होता है। लेकिन कंपैरेटिवली इलेक्ट्रिक गीज़र ज़्यादा बेहतर है। उसके फी पर हमें लेते समय केवल उसकी प्राइस नहीं देखनी चाहिए, सबसे पहले उसके सेफ्टी फीचर्स देखने चाहिए। सेफ्टी फीचर्स में हम आपको बताएंगे क्या-क्या सेफ्टी फीचर्स हैं उसके बारे में। गीज़र की प्राइस कंपेयर करने के साथ उसमें हमको सेफ्टी फीचर्स का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है। इसके अंदर हमको सबसे पहले टैंक देखना होता है। टैंक के अंदर में बहुत सारे जॉइंट नहीं होने चाहिए। एक अच्छा ब्रांडेड गीज़र कंपनी हमेशा अपने ब्रोशर में इसको क्लियर करती है, तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि उस टैंक में सिंगल वेल्ड लाइन होनी चाहिए। साथ ही एट बार प्रेशर की उसकी कैपेसिटी होनी चाहिए, जिसको 116 पीएसआई तक काम करना चाहिए। इसी को हाई वर्किंग प्रेशर गीज़र बोलते हैं। और थर्मल कटआउट होना बहुत ज़रूरी है। किसी भी कारण से अगर उसमें कोई मेल फंक्शनिंग होती है तो थर्मल कटआउट से गीज़र ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। गीज़र की लाइनिंग इस तरह से होनी चाहिए, कोटिंग, कि कहीं से भी लीकेज नहीं होनी चाहिए। और हाई प्रेशर प्रिसीजन थर्मोस्टेट होना चाहिए और एक एमएफबी भी होना चाहिए। एमएफबी का मतलब होता है मल्टी फंक्शन सेफ्टी वाल्व। और इसका जो टैंक है वो सीआरसीए शीट से बना हो तो बहुत अच्छा है। इसको बोलते हैं कोल्ड रोल्ड क्लोज एनामेल्ड।
का टैंक है और उसके ऊपर डायमंड ग्लास की कोटिंग होनी चाहिए। ग्लास की कोटिंग होने से इसके अंदर में जब आपका पानी गर्म हो जाता है तो वापस वापस वो बहुत जल्दी ठंडा नहीं होता है। अगर एक व्यक्ति के नहाने के बाद अगर दूसरा व्यक्ति काफ़ी देर बाद जाता है तो लोकल गीज़र्स में पानी ठंडा हो जाता है। दोबारा जब उसको ऑन करते हैं तो पानी गर्म होने में आपकी इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन ज़्यादा लगता है और आपको ज़्यादा देर इंतज़ार भी करना पड़ता है। उसके बाद इसके अंदर में मैग्नीशियम एनोड रॉड होनी चाहिए। मैग्नीशियम एनोड रॉड का सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो ये है कि इसके अंदर में आपके गीज़र के अंदर ये कैल्सिफिकेशन को रोकता है। कैल्सिफिकेशन अगर मैग्नीशियम एनोड नहीं होगी तो कैल्सिफिकेशन से आपकी गीज़र की लाइफ कम हो जाएगी और वो जल्द ही आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। इन फीचर्स को चेक करने के लिए हम आपका इसका पूरा चार्ट आपको ये सामने दिखा रहे हैं। इस चार्ट से आप आराम से इसको देख के, समझ के आप अपने गीज़र को परचेज़ कर सकते हैं। जिन सेफ्टी फीचर्स की अभी हमने बात की है, इस चार्ट को देख के अगर आप कंपेयर करेंगे तो फेबर के इस गीज़र के अंदर में वो सारे सेफ्टी फीचर्स आपको मिलेंगे। ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन में गीज़र बनाए हैं फेबर ने। इसके अंदर में आपको एक सैंडी ब्लैक कलर और एक रेड और क्रीम कलर का ऑप्शन मिलता है। आपके बाथरूम में जैसे ही टाइल का कॉम्बिनेशन है उसके अकॉर्डिंग आप इन गीज़र्स को चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आप किसी अच्छे ब्रांड को इन ब्रांड से कंपेयर करना चाहते हैं तो आप हैवल्स का और ए ओ स्मिथ के गीज़र्स को आप इसके साथ प्राइस को कंपेयर करके और फीचर्स को कंपेयर करके गीज़र परचेज़ कर सकते हैं। आप ये ध्यान रखें गीज़र परचेज़ करते समय कि गीज़र की रेटिंग जो है फाइव स्टार रेटिंग होना ज़रूरी है, क्योंकि ये बाथरूम में आप यूज़ में ले रहे हैं, पानी के साथ चलता है, बिजली का भी उपयोग में होता है। अगर आपने फीचर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया तो हो सकता है कि कोई एक्सीडेंट हो जाए, कोई किसी तरह की अप्रिय दुर्घटना ना हो, इसलिए हमें गीज़र बहुत ही सावधानी से और समझ से ख़रीदना चाहिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें। धन्यवाद।